विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर संगीता नागरवाल, गवर्नमेंट कॉलेज बांदीकुई से। पिछले वीडियो में हमने फ्रांस की क्रांति की पृष्ठभूमि तथा क्रांति के लिए उत्तरदायी राजनीतिक कारणों की चर्चा करी थी। आइए अब हम चर्चा करते हैं फ्रांस की क्रांति के लिए उत्तरदायी सामाजिक कारणों की। फ्रांसीसी इस समय फ्रांसीसी समाज में विद्यमान सामाजिक असमानता क्रांति का मुख्य कारण था। समाज मुख्यतः तीन वर्गों अर्थात श्रेणियों में विभाजित था, जैसा कि आपको स्लाइड में दिखाई दे रहा है। पहली श्रेणी थी पादरी अथवा धर्माधिकारी, दूसरी कुलीन सामंत और तीसरी श्रेणी थी साधारण लोगों की। प्रथम दो श्रेणियों के लोगों को विशेष सुविधाएँ अथवा विशेषाधिकार प्राप्त है। ये प्रथम दो श्रेणियाँ थी पादरी अथवा धर्माधिकारी वर्ग और दूसरी कुलीन सामंत। लेकिन तीसरे वर्ग यानी सामान्य लोगों की तुलना में उनकी स्थिति बहुत अच्छी थी। क्रांति के समय फ्रांस की कुल जनसंख्या लगभग ढाई करोड़ थी, जिसमें विशेषाधिकार प्राप्त वर्ग के लोगों की संख्या लगभग दो लाख सत्तर हजार थी, अर्थात कुल आबादी का एक प्रतिशत भाग। अब हम इन तीनों की वन बाय वन चर्चा करते हैं कि किस कारण से सामान्य लोगों ने या अन्य अन्य लोगों ने क्यों फ्रांस में क्रांति कर दी, किन किन लोगों के विशेषाधिकारों को क्षति पहुँची कि वो क्रांति के लिए आमादा हो गया, हो गए। तो सबसे पहले देखेंगे हम पादरी वर्ग। क्रांति के पूर्व फ्रांस में चर्च का विशेष स्थान था और इसके पदाधिकारी पादरी लोग समाज के सर्वोच्च शिखर पर थे। ये लोग प्रथम श्रेणी के सदस्य थे। चर्च के अधिकारी काफ़ी संपन्न तथा शक्तिशाली थे। फ्रांस की संपूर्ण जागीर, फ्रांस की संपूर्ण जागीरी भूमि की 20 प्रतिशत भूमि चर्च के अधिकार में थी, जिससे चर्च को बहुत अधिक आय होती थी और यह आय सरकारी करों से मुक्त थी। इस नियमित आय के अलावा कैथोलिक चर्च किसानों से सब प्रकार की फसलों पर धर्मांश यानी धार्मिक कर भी वसूल करते थे।
चर्च की आय काफ़ी थी और वह जनहित के बहुत से काम भी करता था, लेकिन चर्च के अंदर घोर पक्षपात और अपव्ययता का बोलबाला था। चर्च का नैतिक पतन हो चुका था और उसकी जड़ें खोखली हो चुकी थी। उसकी आय का अधिकांश भाग बड़े बड़े अधिकारी जैसे कि आर्क, बिशप बिशप, एबाट आदि की जेबों में चला जाता था और उनमें से अधिकांश आमोद, प्रमोद एवं भोग विलास का जीवन बिताते थे। अतः लोगों में उनके प्रति असंतोष बढ़ता जा रहा था। चर्च के धार्मिक कार्यों का संपादन साधारण पादरी लोग करते थे। इन लोगों की नियुक्ति तीसरे वर्ग अर्थात साधारण लोगों में से की जाती थी। इन लोगों को अपने भरण पोषण के लिए बहुत ही कम वेतन मिलता था। चर्च के बड़े अधिकारी इन्हें घृणा की दृष्टि से देखते थे, परंतु साधारण पादरियों में से अधिकांश काफ़ी पढ़े लिखे थे और उनका झुकाव सुधारवादी आंदोलन की तरफ़ था। यही कारण है कि क्रांति के समय उन लोगों ने सर्वसाधारण का साथ दिया। अब हम देखते हैं दूसरी श्रेणी की तरफ़, यानी कुलीन वर्ग की तरफ़ या कुलीन सामंत। कुलीन लोग द्वितीय श्रेणी के सदस्य थे। इस वर्ग में सामंत, दरबारी बड़े बड़े पदाधिकारी सम्मिलित थे। स्लाइड में आप आसानी से देखते हैं, देख सकते हैं कि कुलीन सामंतों को तीन श्रेणियों में बांटा गया है, सामंत, राजदरबारी और बड़े पदाधिकारी। इनमें से अधिकांश मध्ययुगीन सामंतों के वंशज थे। फ्रांस की संपूर्ण भूमि का एक चौथाई भाग कुलीनों की संपत्ति थी, जिसके सहारे वे शान शौकत तथा भोग विलासिता का जीवन बिताते थे। अपनी संपन्नता तथा विशेषाधिकारों की वजह से समाज में इनकी स्थिति बहुत अच्छी थी, परंतु इस वर्ग में भी आपसी एकता का अभाव था। हेजन के अनुसार सामंतों के दो भाग थे, एक सैनिकों का और दूसरा न्यायाधीशों का। स्लाइड में आप देख सकते हैं कि सामंतों के कौन कौन से दो भाग थे। पहला वर्ग सैनिक, पहला वर्ग पुराने योद्धाओं, योद्धा सामंतों का वंशज था और वे पीढ़ी दर पीढ़ी फ्रांस के राजाओं की सैनिक सेवा में रहते थे। दूसरे वर्ग में वे लोग थे जो अपने न्यायिक पदों के कारण कुलीन वर्ग के सदस्य बन गए थे। सैनिक सामंत भी दो श्रेणियों में विभाजित थे, एक दरबारी सामंत और दूसरे प्रांतीय सामंत।
यद्यपि दरबारी सैनिक सामंतों की संख्या काफ़ी कम थी, परंतु शान, शौकत और ऐश्वर्य प्रदर्शन में वे सबसे आगे रहते थे। ये लोग मनमाने तरीके से जागीरों का प्रबंध चलाते थे और किसानों का हर संभव उपाय से शोषण करते थे। ऐसे सामंत समाज में ईर्ष्या और तिरस्कार के पात्र बने हुए थे, क्योंकि प्रशासन के अधिकांश उच्च पदों पर भी उन्हीं का एकाधिकार था। प्रांतीय सामंत अथवा प्रांतीय सामंत अपना अधिकांश समय अपनी जागीरों में ही बिताया करते थे। उनमें से अधिकांश की आर्थिक स्थिति बिगड़ चुकी थी और कुछ तो ऐसे थे जिनकी आय संपन्न किसानों से अधिक नहीं थी। फिर भी सभी सामंतों की रीति नीति एक जैसी ही थी। किसानों का शोषण करना, उनसे बलात् बेगार लेना, इसकी वजह से किसानों में काफ़ी असंतोष व्याप्त था। तीसरा वर्ग था, उपर्युक्त दोनों वर्गों के अलावा अन्य सभी लोगों को तीसरे वर्ग का सदस्य माना जाता था। इस वर्ग के लोग सभी प्रकार के अधिकारों से वंचित थे। इस वर्ग में भारी असमानता थी। सामाजिक तथा आर्थिक दृष्टि से इस वर्ग के विभिन्न अंगों में व्यापक अंतर था। धनी व्यापारी, साहूकार, उद्योगपति, साहित्यकार, चिकित्सक, इंजीनियर, शिक्षक, कलाकार, किसान और मजदूर सभी तीसरे वर्ग के सदस्य थे। इस श्रेणी से इसमें, इस दृष्टि से इसमें एकरूपता का अभाव था। इस वर्ग को तीन मुख्य भागों में विभाजित किया जा सकता है, जैसा कि आप स्लाइड में देख रख, देख रहे हैं। मध्यम वर्ग, जिसे बुजुर्गा वर्ग बुजुर्गा वर्ग भी कहा जाता था, शिल्पकार वर्ग और कृषक वर्ग। मध्यम वर्ग जिसे हम पहले ही बता चुके हैं, जिसके लिए बुजुर्गा शब्द का भी प्रयोग किया जाता था। इस वर्ग में वे सभी लोग सम्मिलित थे जिन्हें शारीरिक श्रम नहीं करना पड़ता था। लेखक, कलाकार, वकील, चिकित्सक, अध्यापक, साहित्यकार, व्यवसायी, व्यापारी, साहूकार, कारखानों के मालिक, निम्न पदस्थ सरकारी कर्मचारी आदि मध्यम वर्ग में थे। इस वर्ग की आर्थिक दशा संतोषजनक थी और शासन के अधिकांश निम्न पदों पर इन्हीं लोगों का अधिकार था।
प्रथम दोनों वर्ग यानी पादरी और कुलीन को इस वर्ग की सेवाओं की निरंतर आवश्यकता पड़ती थी। इस संपर्क की वजह से इस वर्ग की थोड़ी सी सुविधाएँ भी प्राप्त थी। इस वर्ग को थोड़ी बहुत सुविधाएँ प्राप्त थी। मध्यम वर्ग मौजूदा राजनीतिक व्यवस्था में संशोधन का समर्थक था। बुद्धिमान, कर्मठ बुद्धिमान, कर्मठ, शिक्षित और धनी होने के उपरांत भी देश की राजनीतिक संस्थाओं पर उसका कोई प्रभाव नहीं था, जबकि यह वर्ग देश की राजनीति पर अपना नियंत्रण कायम कायम रखने को इच्छुक था। ऐसा पुरानी व्यवस्था को बदलने से ही संभव था। अतः इन दोनों वर्गों में संघर्ष एक तरह से अनिवार्य था। आर आर पाल्मर ने लिखा है कि मध्यम वर्ग के असंतोष का सर्वाधिक मुख्य कारण था कि सुयोग्य एवं समृद्ध होते हुए भी उन्हें कुलीनों के समान सामाजिक सम्मान प्राप्त नहीं था और वे राजनीतिक अधिकारों से वंचित थे। यही कारण है कि क्रांति के समय समानता का नारा बुलंद किया गया और इस नारे को बुलंद करने वाले मध्यम श्रेणी के ही लोग थे। आगे साधारण लोगों में मध्यम वर्ग हम हम बता चुके हैं। इसके बाद हम बताते हैं शिल्पकारों के बारे में। यानी कि इस समय प्रत्येक वर्ग में कुछ ना कुछ कारणों को लेकर असंतोष था। कोई भी वर्ग अपने आप में संतोषी नहीं था और अपने असंतोष के कारण ही इन्होंने फ्रांस में क्रांति को जन्म दिया। तो अगला वर्ग था शिल्पकार, जो कि साधारण वर्ग में ही आता था। बुजुर्ग वर्ग के नीचे शिल्पकार लोग थे, इन्हें दस्तकार भी कह सकते हैं। इनमें से अधिकांश नगरों में बसे हुए थे और ये लोग अपनी श्रेणियों में संगठित थे, लेकिन सरकार की तरफ़ से उन्हें किसी प्रकार का कोई प्रोत्साहन अथवा संरक्षण प्राप्त नहीं था। और कुलीन वर्ग तथा पादरी वर्ग उनका निरंतर शोषण करते रहते थे। इसकी वजह से वे लोग भी मौजूदा सामाजिक व्यवस्था से काफ़ी परेशान थे। अब हम चर्चा करते हैं साधारण लोगों के कृषक वर्ग के बारे में। फ्रांस की अधिकांश आबादी कृषक वर्ग थी। राज परिवार, शासन, कुलीन वर्ग और पादरी वर्ग का अधिकांश व्यय इसी वर्ग को सहन करना पड़ता था, परंतु उन्हें दयनीय जीवन बिताना होता था। उन्हें राज्य, चर्च और जागीरदार को अनेक प्रकार के कर देने पड़ते थे। करों के अलावा उन्हें अधिकारियों तथा सामंतों की अनेक प्रकार की निःशुल्क सेवाएँ करनी पड़ती थी।
परंतु राजनीति और शासन में उनका कोई प्रभाव नहीं था। न तो उनके पास किसी प्रकार के अधिकार थे और न ही सुविधाएँ। भूमि कर सख्ती से वसूल किया जाता था। अकाल अथवा कम पैदावार के दिनों में भी उन्हें किसी प्रकार की माफ़ी अथवा छूट नहीं दी जाती थी। उन्हें दीनहीन जीवन बिताना पड़ता था। न तो उन्हें भरपेट भोजन ही नसीब होता था और न तन ढकने के लिए पर्याप्त वस्त्र। आमोद प्रमोद तथा भोग विलास तो उनके जीवन से कोसों दूर था। इस प्रकार करों के भारी बोझ से किसानों की कमर टूट चुकी थी। उनकी आय का लगभग पिचासी प्रतिशत करों के रूप में चला जाता था। अतः सुविधा संपन्न वर्गों के प्रति उनके रोष की मात्रा दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही थी। यही कारण है कि जब फ्रांस में क्रांति हुई तो किसानों ने हृदय से उसका स्वागत किया और कुलीन वर्ग का सफाया करने में पूरा पूरा सहयोग दिया। तो ये था फ्रांस की क्रांति के लिए जिम्मेदार सामाजिक कारण। अगले वीडियो में हम चर्चा करेंगे फ्रांस की क्रांति के लिए जिम्मेदार आर्थिक कारण और दार्शनिक दार्शनिक एवं अन्य विचारक और अन्य कारणों की, कि जिनकी वजह से फ्रांस में क्रांति हुई। तो तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।